जैसे ही pregnancy कंफर्म होती है, सबसे पहले जो क्वेश्चन मुझे पूछा जाता है वो यही है कि अभी मैं खाने पीने में क्या क्या चेंजेस करूँ, क्या क्या अपने खाने में मैं ऐड करूँ और क्या क्या चीज़ें मैं ना खाऊँ जिससे मेरे बच्चे को कोई नुकसान ना हो, pregnancy अच्छे से आगे बढ़ती रहे और बच्चे को भरपूर पोषण मिलता रहे, ताकि उसका ग्रोथ अच्छे से हो, वेट अच्छे से बढ़े, उसकी स्किन अच्छी आए। तो इस तरह से खाने पीने का आपकी pregnancy, आपकी हेल्थ और आपके बच्चे की हेल्थ के ऊपर बहुत ही बड़ा इम्पेक्ट है। स्पेशली उसमें भी सुबह उठते ही क्या खाए उसके लिए बहुत ज़्यादा क्वेरी होती है। दोपहर में तो दाल चावल सब्जी रोटी रात के टाइम पे आप सब फिक्स खा लेते हो, लेकिन सुबह उठते ही क्या खाए जिससे आप दिन भर active भी रहे, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि सुबह का खाना एक राजा की तरह खाओ। सुबह में जो पहला मील होता है वो अच्छी तरह से हेवी मील लेना चाहिए ताकि आपका मेटाबॉलिज्म भी अच्छे से होता रहे और आपके अंदर एक्टिविटी का जो पूरा दिन एनर्जी रहे वो भी अच्छे से मेंटेन रहे। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं सुबह में उठते ही क्या क्या खाएं। स्पेशली हम ये बोलते हैं कि सुबह में उठते ही जो आप फूड ले रहे हो वो यदि प्रोटीन ओरिएंटेड है तो उससे आपका वेट बैलेंस भी होगा और बच्चे का वेट बहुत अच्छे से बढ़ेगा। एमनियोटिक फ्लूइड यानी कि बच्चे के आसपास का जो तरल पानी होता है वो अच्छे से मेंटेन रहेगा, उसका वजन अच्छे से बढ़ता रहेगा, उसके हेयर अच्छे आएंगे, उसकी स्किन गोरी सॉफ्ट आएगी और उसकी बुद्धि का विकास भी होगा। तो इस तरह से ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने पांच मॉर्निंग रेसिपी बनाई है। वो पांच रेसिपी डेली खाने की ज़रूरत नहीं है, आज आप ये खाओ कल वो खाओ, तो पूरे के पूरे वीक में आपको वहाँ पर अच्छे से डाइट यानी कि इंटरेस्टिंग डाइट है, मज़े भी आएंगे और पोषण भी मिलता रहेगा। तो वो सारी बातें इस video में डिस्कस करने वाले फ्रेंड आखिर तक जुड़े रहेगा। और अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो पहले कर लीजिए, क्योंकि garbh guru में आपकी pregnancy के लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। तो चलिए शुरू करते हैं pregnancy के दौरान सुबह उठते क्या खाएं जिससे आपकी एनर्जी भी बनी रहे और बच्चे को भरपूर पोषण मिलता रहे। तो ये morning diet में सबसे पहली रेसिपी हमारी है पनीर पराठा। पनीर पराठा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी और क्विक रेसिपी है। आप इसको घर पे कैसे बनाएंगे, पनीर यहाँ पर बाहर से नहीं लाना, घर पे बनाना बहुत ईजी है। दूध लीजिए, उसको गर्म कीजिए और उसके अंदर आधा नींबू डाल दीजिए। नींबू डालेंगे तो वहाँ पर एक साइड पनीर यानी कि मावा बन जाएगा और एक साइड पानी रह जाएगा। जो पानी है उसको भी फेंकना नहीं है, उसके हम आगे आपको बताएंगे चीज़ें, क्योंकि उसके अंदर भी सारी चीज़ें रहती है। तो ये जो पनीर बन गया है दूध में से, उसको आपको लेना है और उसको डालना है आटे में। उसके अंदर आप अलग-अलग मेथी की भाजी है या फिर कुछ भी आप उसके अंदर टेस्ट के लिए डाल सकते हैं और अच्छे से उसके दो पराठा बना के खा लो। आप उसको थोड़ा सा जो बचा हुआ रहता है आटा वो रख से शाम के चार बजे पे आप उसको खा सकते हैं। तो पनीर पराठा सुबह में लीजिए, उसमें भी आप अलग-अलग वेराइटी ट्राई कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं।
पनीर पराठे के साथ आप दही लीजिए या फिर कुछ भी दूध वगैरह जो भी आप लेना चाह ले सकते हैं। तो पनीर पराठा आपको डेली लेना है। इसके अंदर पनीर भी आ जाएगा जो आपके बच्चे में weight gain भी कराएगा और आपका weight gain नहीं होगा। यदि आप ओबेज है और आप चाहते हैं कि अननेसेसरी वेट ना हो आपका बड़े pregnancy के दौरान, क्योंकि pregnancy के दौरान तो हमें बहुत अच्छा लगता है। इस महीने मेरा दो के जी weight gain हो गया, मेरे तो टोटल pregnancy में अट्ठारह या सत्रह या बीस के जी weight gain हो गया, मेरा बच्चा बहुत ही हेल्दी होगा, weight gain हो तो चलेगा, मेरा बच्चा अंदर हेल्दी होना चाहिए। ये सब बिल्कुल मान्यता गलत है। आपका weight gain नहीं होगा तो भी बच्चे का वेट अंदर अच्छे से ही बढ़ेगा। जो pregnancy weight gain आप करेंगे वो pregnancy के बाद लूज़ करने में बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो pregnancy के दौरान मिनिमम आपका वेट बढ़े और अंदर बच्चे का वेट अच्छे से बढ़ता रहे, उसके लिए ही सारी डाइट है। यदि आप ये अच्छे से फॉलो करेंगे बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। तो सुबह में आपको पनीर पराठा खाना है। चलो पनीर पराठा नहीं टाइम या फिर आप उसको अच्छे से नहीं खाना चाहते, कभी-कभी बोर हो जाते हैं, तो आप खा सकते हैं अंडे। अंडे आप बॉईल करके खाएं या फिर ऑमलेट बनाएं, अलग-अलग वेराइटी आप उसकी ट्राई कर सकते हैं। सुबह में डेली के दो अंडे खाने हैं। दूसरा जो वेरिएशन है वो क्या है, स्प्राउट्स, यानी कि रात में मूंग और चना दोनों भिगो दो, सुबह उठते ही उसको एक कॉटन के कपड़े में गांठ मार के रख दो और रात तक या दूसरे दिन सुबह तक वो अंकुरित हो जाएंगे। तो अंकुरित ये जो मूंग चने होते हैं उसके बहुत ही सारे फायदे हैं। pregnancy के दौरान उसको कच्चे नहीं खाने, एक दो सीटी मार दो, यानी कि थोड़ा सा बॉईल कर दो, उसके बाद खाओ, क्योंकि कभी-कभी अंकुरित करते समय उसके अंदर बैक्टीरिया के ग्रोथ हो जाते हैं, जिसके चलते डायरिया वगैरह होने की चांसेस बढ़ जाते हैं। और pregnancy के दौरान डायरिया हो ये अच्छा नहीं है। तो आपको, या फिर ऐसा भी होता है कि कभी-कभी कच्चा खाने से गैस की दिक्कत ज़्यादा होती है या फिर वो अच्छे से पाचन नहीं हो पाता है। तो ये सारी मुश्किलों का हल यही है कि आप उसको थोड़ा सा पका के खाओ, सब्जी के साथ, सब्जी जैसा बना लो आप उसको, और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो स्प्राउट्स आपको यानी कि अंकुरित मूंग और चने आप सुबह में खा सकते हैं। तो ये तीन वैरायटी हुई, आप उसको डेज के अनुसार या फिर एक दो दिन ये खाओ एक दिन वो खाओ, इस तरह से भी आप कर सकते हैं। या फिर अंडा और स्प्राउट्स एक दिन पे भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा मात्रा में सब कुछ एक दिन नहीं खाने, यानी कि पनीर पराठा बनाया, साथ में अंकुरित मूंग चने बनाए और दो अंडे खा लिए, इस तरह से ज़्यादा प्रोटीन नहीं खाना है। हम जो बता रहे हैं दो पराठा खाओ या फिर दो अंडे खाओ या फिर स्प्राउट्स का एक बोल लो, इस तरह से एक दिन में एक ही रेसिपी आपको ट्राई करनी है, क्योंकि ज़्यादा प्रोटीन भी हानिकारक होता है। हम कभी-कभी ये भी देखते हैं कि लोग ये बोलते हैं कि ये मुझे गर्म पड़ेगा या फिर ये नुकसान करेगा या फिर ये मैं ले सकती हूँ pregnancy के दौरान या बच्चे को नुकसान तो नहीं होगा। तो देखो, आपकी pregnancy है, कोई डिजीज़ नहीं है जिसमें ये चीज़ें खाओ ये ना खाओ इस तरह से रहता है। हम यहाँ पर जो ऑप्शन दे रहे हैं वो भी कंपलसरी नहीं है। हाँ, ये आपके अंदर सारी चीज़ें फुलफिल हो जाए, प्रोटीन की मात्रा अच्छे से बढ़नी रहे, जिससे बच्चे का ग्रोथ होता रहे, उसका वेट बढ़े। लेकिन pregnancy है, मॉडरेशन में जो भी चीज़ आप खाएंगे वो कोई नुकसान नहीं करेंगे। यदि ओवर यानी कि बहुत ही ज़्यादा मात्रा में, ये अच्छी है बच्चे के लिए तो मैं उसको दस बार ले लूँ या फिर ये अच्छी तो उसको इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ले लूँ, ये नहीं करना है। क्वांटिटी इज़ द की, यानी कि आप अच्छे से मॉडरेशन में खाते रहेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा और उसके फ़ायदे मिलते रहेंगे। खजूर भी खा सकते हैं, अंजीर भी खा सकते हैं, पक्का पपीता भी खा सकते हैं और सारे जो स्पाइसेस रहते हैं वो भी थोड़े थोड़े जो सब्जी वगैरह में डाल के खा सकते हैं। लेकिन हाँ, उसकी स्पेसिफिक पानी बना के पी ली, इस तरह से नहीं करना है। तो अच्छी मात्रा में लेते रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। चौथी रेसिपी है स्मूदी। स्मूदी में आपको क्या करना है, रात में एक अंजीर भिगोना है, एक खजूर भिगोना है और बादाम भिगो देना है। सारे नट्स पाउडर भी बना सकते हैं मिक्स करके आप। तो इस तरह से दूध में डाल के सुबह में वो पी लीजिए। या फिर जो आपको ये सारी चीज़ें बनाने का टाइम नहीं मिलता या उससे बोर हो जाते हो तो आप सुबह में एक गिलास दूध लीजिए, उसके अंदर आप प्रोटीन पाउडर डाल दीजिए। प्रोटीन पाउडर आप कभी कभी देखो वर्किंग वुमन रहती है तो ये सब बनाने का टाइम नहीं मिलता या बॉडी में थकान वगैरह रहती है या कभी कभी बोर हो जाते हैं तो कुछ भी बनाने का टाइम ना मिलता हो, तो सुबह में प्रोटीन पाउडर वाला दूध पी लो, पूरा दिन एनर्जी भी फील करेंगे। प्रोटीन बिस्किट भी आते हैं, आप उसको साथ में खा सकते हैं या शाम के चार बजे नाश्ते में भी आप वो खा सकते हैं, ताकि आपकी एनर्जी भी बनी रहेगी और काम करते समय जो थकान होते है, ऐसा लगता है सो जाए, वो भी आपके साथ नहीं होगी चीज़ें। दूसरा जो सबसे इंटरेस्टिंग रेसिपी है वो है मूंग और पालक के पराठे। जैसे हमने आगे प्रोटीन पराठे बनाए, वैसे मूंग की दाल होती है रात में भिगो के सुबह में उसके आप पेस्ट बना लो, उसके अंदर पालक या कोई और चीज़ डाल के उसके आप डोसा जैसा बना सकते हैं या फिर उसका आप पराठा बना सकते हैं। तो मूंग दाल बहुत ही अच्छे से काम करती है, तो उसकी आप अलग अलग रेसिपी ट्राई कर सकते हैं सुबह में। और सुबह में बहुत ही लाइट खाने का दिल करता हो आपको तो आप ओट्स भी ले सकते हैं, जो हेल्दी भी रहता है और टेस्टी भी रहता है। तो अलग-अलग तरीके से आप सुबह में रेसिपी बनाएं, लेकिन ये याद रखें कि इसमें प्रोटीन होना चाहिए अच्छे से। दूसरा, यदि आप कोई रेसिपी बना रहे हैं या सुबह में आप क्या-क्या खा रहे हैं और वो हम सब फ्रेंड्स के साथ यहाँ पे garbh guru पे शेयर करना चाहते हैं तो वो आप कर शेयर कर सकते हैं। अपनी जो चीज़ें सुबह में खाते हैं या फिर जो बनाते हैं वो रेसिपी वो या वो प्लेट वो बना के आप Instagram पे अपलोड कर सकते हैं और साथ में मुझे टैग कीजिए। Instagram आईडी यहाँ पर रखी है, टैग करेंगे तो हम उसको शेयर करेंगे ताकि आपकी रेसिपी, आपके जो नानी के नुस्खे हैं या फिर आपकी हेल्दी pregnancy की जो टिप्स है वो और लोगों को भी मिलती रहे। तो आप हमें टैग करना ना भूलें अपनी रेसिपी के साथ। इसमें से भी कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं, ज्वाइन का बटन नीचे दिया गया है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है और अभी तक Subscribe नहीं किया garbh guru को तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.